नब्बे से आरजेडी का बेलागंज गढ़ रहा है और आरजेडी का मजबूत किला कहा जाता है, लेकिन वो किला इस बार बचाना आरजेडी के लिए एक बड़ा संकट के तौर पर देखने को मिल रहा है। प्रशांत किशोर भी बहुत बड़ा फैक्टर है बेलागंज में। मुसलमानों के बीच उन्होंने पढ़े लिखे मुसलमान को मैदान में उतार दिया है। जो मुसलमान नाराज है कि भाई आरजेडी वोट लेती है सिर्फ, तो मनोरमा देवी यादव नहीं है, मनोरमा देवी तो यादव है, इनको काहे नहीं देंगे भाई? सबक सिखाना है तो एक बार वोट देना होगा, चाहे वो एनडीए, भाजपा, जेडीयू को क्यों देना पड़े। हर जगह सुरेंद्र यादव ही रहेंगे, सुरेंद्र यादव का परिवार ही आरजेडी का मतलब नहीं। पिछली बार जेडीयू जीतते जीतते चुनाव हार गई, हालांकि कोई यादव कैंडिडेट नहीं थे, वो कुशवाहा थे, तो लव कुश तो ऐसे ही नीतीश कुमार के साथ है, अपर कास्ट का बहुत भाजपा के साथ है। 2015 में मुसलमान कैंडिडेट एनडीए की तरफ से थे, जीतन मांझी ने मुसलमान को उम्मीदवार बनाया था। क्या हुआ? मुसलमान को यादव वोट वहां नहीं करते हैं, ये सच्चाई है, न सिर्फ बेलागंज बाकी बाकी क्षेत्रों में। सोचिए कि सात बार के विधायक जिनका आरजेडी का किला कहा जाता है, सुरेंद्र यादव का गढ़ कहा जाता है, उस गढ़ को खत्म करने की पूरी रणनीति जेडीयू ने बनाई, नीतीश कुमार ने बनाई है।
ये Bihar के चार सीटों पर उपचुनाव हो रहा है और उन चार सीटों में से चर्चा बेलागंज विधानसभा सीट की खूब हो रही है, क्योंकि नीतीश कुमार ने जो इस बार रणनीति बनाई है, राजद का पसीना छूटने वाला है और राजद के उम्मीदवार सुरेंद्र यादव के बेटे विश्वनाथ यादव का पसीना छूटने वाला है। अब सुरेंद्र यादव लगातार कई बार के वहां से विधायक हैं और उन्हें हटाने के लिए नीतीश कुमार ने रणनीति के तहत मनोरमा देवी को उम्मीदवार बनाया है, यानी यादव के सामने यादव को खड़ा किया है। और इसी पर चर्चा होगी। हमारे सहयोगी बिरजू हमारे साथ मौजूद है कि बेलागंज की लड़ाई दिलचस्प है, लेकिन पाला किसका भारी है? क्या लगता है इस बार पाला किसका भारी है?
देखिए, 1990 से आरजेडी का बेलागंज गढ़ रहा है और आरजेडी का मजबूत किला कहा जाता है, लेकिन वो किला इस बार बचाना आरजेडी के लिए एक बड़ा संकट के तौर पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि आमतौर पे वहां का जो चुनाव अब तक रहा है वो या तो दो धर्मों के बीच चुनावी माहौल बन जाता है या फिर एक पक्ष में बनता आया है, सामने वाले को भी टिकट मिला तो मजबूत कैंडिडेट नहीं आया। लेकिन इस बार जो बाई इलेक्शन में, आमतौर पे बाई इलेक्शन को बहुत पार्टी सीरियस लेती नहीं है, क्योंकि बाई इलेक्शन जिसका सेटिंग है उसको मिल जाता है, ऐसा देखा गया है। लेकिन बेलागंज वो सीट है जहां नीतीश कुमार ने पूरी रणनीति के साथ मनोरमा देवी, जो पूर्व एमएलसी, दो बार की एमएलसी रही है, जो पिछली बार कुछ वोटों से चुनाव हार गई थी, उनको मैदान में उतार दिया है। और इस बार का जो लड़ाई है वो काफी दिलचस्प है। सात बार के विधायक शशांक सुरेंद्र यादव, जो कि अब जहानाबाद के सांसद हो गए हैं, सोचिए कि सात बार के विधायक जिनका आरजेडी का किला कहा जाता है, सुरेंद्र यादव का गढ़ कहा जाता है, उस गढ़ को खत्म करने की पूरी रणनीति जेडीयू ने बनाई, नीतीश कुमार ने बनाई है। और कहा जा रहा है कि इसमें सफलता भी मिलेगी, क्योंकि जो माहौल दिख रहा है जनता में, जनता में अगर आप जाएंगे, हम तो दो दिन बेलागंज में रहे, वहाँ कार्यकर्ताओं में, आरजेडी के कार्यकर्ताओं में इस बात को लेकर नाराजगी है कि आप सात बार विधायक बने, हमने हम लोगों ने आपको समर्थन किया, हम लोग हम लोगों ने हम लोगों ने आपको वोट दिया, आप लोकसभा में भी आप ही उम्मीदवार होंगे, सांसद भी आप ही बनेंगे, विधायक भी आप ही बनेंगे, और उसके बाद आप हटेंगे तो आपका बेटा आएगा।
अब बार बार लोकसभा लड़ चुके हैं। जी।
तो ये बात लोग स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। खासतौर पे वहाँ पे जो मुस्लिम और यादव समीकरण है, यादवों में इस बात की नाराजगी है कि बार बार हम आप ही को क्यों दें, आखिर आरजेडी के कार्यकर्ता हम भी है तो हमें मौका क्यों नहीं मिलना चाहिए, बाकी कार्यकर्ताओं को मौका क्यों नहीं मिलना चाहिए? नहीं मिलता है, आप ही को मौका मिलता है। तो इसलिए इस बात की नाराजगी और ये नाराजगी एनडीए गठबंधन की जीत का कारण बन सकता है। दूसरा, मुसलमानों में एक खूब जो चर्चा है कि भाई मुसलमानों की बड़ी आबादी बेलागंज में है और उस मुसलमान को लालू प्रसाद यादव आरजेडी हर बार इग्नोर करती है, हर बार इग्नोर कर देती है। 2015 में मुसलमान कैंडिडेट एनडीए की तरफ से थे, जीतन मांझी ने मुसलमान को उम्मीदवार बनाया था। क्या हुआ, मुसलमान को यादव वोट वहां नहीं करते हैं, ये सच्चाई है, न सिर्फ बेलागंज बाकी बाकी क्षेत्रों में। तो एक चर्चा है कि भाई जब मुसलमान यादव को वोट नहीं करेंगे तो हम आपको क्यों वोट करेंगे, नहीं वोट करेंगे। वहां पे मुसलमानों के सामने एक विकल्प है कि प्रशांत किशोर की पार्टी ने एक प्रोफेसर साहब को मैदान में उतार दिया, प्रोफेसर साहब की मुसलमानों में अच्छी पकड़ मानी जाती है, तो आरजेडी यहाँ भी कमजोर हो रहा है। यादव में भी मनोरमा देवी तकरीबन 35-40 प्रतिशत सेंधमारी कर रही हैं। 35-40 प्रतिशत सेंधमारी कोई मामूली सेंधमारी नहीं होता शशांक, बड़ी सेंधमारी है। आप जरा सा परिणाम पर चले जाइए, 2020 के विधानसभा चुनाव हो रहा था तो अभय कुशवाहा जेडीयू के उम्मीदवार थे। अभय कुशवाहा जो अब आरजेडी के सांसद हो गए हैं औरंगाबाद से, वो तकरीबन उनको वोट मिला था पचपन हजार सात सौ कुछ के आसपास वोट मिला था। सुरेंद्र यादव आरजेडी के उम्मीदवार थे, महागठबंधन के उम्मीदवार थे और उनको टोटल जो है उनासी हजार के आसपास वोट मिला था। लेकिन यहाँ एक बड़ा फैक्टर चिराग पासवान की पार्टी थी। चिराग पासवान की पार्टी भी जेडीयू के खिलाफ चुनाव लड़ी थी, बेलागंज में चुनाव लड़ी और बारह हजार समथिंग वोट काट लेती है और जिसके कारण जेडीयू की भी हार हो गई। तो पिछली बार जेडीयू जीतते जीतते चुनाव हार गई, हालांकि कोई यादव कैंडिडेट नहीं थे, वो कुशवाहा थे। तो लव कुश तो ऐसे नीतीश कुमार के साथ है, अपर कास्ट का बोझ भाजपा के साथ है। अति पिछड़ा में नीतीश कुमार की क्या भूमिका है और लोग कितना मानते हैं तो सभी लोग जानते हैं। अति पिछड़ा भाई उनको क्या मानता है, अति पिछड़ा को लेकर उन्होंने जो कुछ भी किया है ये बहुत कुछ कहने की जरूरत नहीं है। तो ये तमाम समीकरण और आरजेडी का दो तीन पॉइंट पर कमजोरी बताता है कि इस बार आरजेडी का जो किला है चौंतीस साल का वो ढहता नजर आ रहा है। मनोरमा देवी के जरिए बेलागंज इस बार एनडीए जो पिछली बार प्रयास, उससे पहले प्रयास किया गया, लेकिन इस बार जो प्रयास है वो सीधे तौर पर सफल होता नजर आ रहा है। और मनोरमा देवी के क्षेत्र की राजनीति में, खासतौर पर मगध क्षेत्र की राजनीति में एक मजबूत पकड़ भी मानी जाती है, इसका भी फायदा उन्हें इस बार हो सकता है।
आ, कहा यह जा रहा है कि यादव के सामने एक यादव कैंडिडेट को नीतीश कुमार ने बहुत सोच समझ कर उतारा है।
हाँ।
साथ ही साथ भूमिहारों के जो बड़े नेता अरुण कुमार ने भी कहा था कि हम एनडीए को समर्थन करेंगे, बेलागंज में हम एनडीए के समर्थन में वोट मांगेंगे। सुरेंद्र यादव लगातार कई बार के वहां से विधायक रहे हैं, उनके बेटे को उतारा जा रहा है। तो ऐसा क्या लगता है कि सुरेंद्र यादव के बेटे को लोग इग्नोर करेंगे? ये भी तो हो सकता है कि सात बार के विधायक हैं भाई, फिर दे देते उपचुनाव तो यही देखा जाता है कि
यही तो वहां पे, वहां मेन कारण तो वही है शशांक कि सात बार आप विधायक बने, वहां के लोगों ने आपको समर्थन किया, आप लोकसभा भी लड़े तब भी आपके साथ लोग रहे। वो अलग बात है कि आप हार गए, लेकिन 2024 में आप जीते, आपको लोगों ने सांसद बनाया। तो हर जगह आप ही रहेंगे, हर जगह सुरेंद्र यादव ही रहेंगे। सुरेंद्र यादव का परिवार ही आरजेडी का मतलब नहीं, आरजेडी का मतलब कार्यकर्ता भी होता है। वो कार्यकर्ता तो दशकों से मेहनत कर रहा है इस उम्मीद में कि कभी उनको मौका मिल जाएगा, उन्हें मौका नहीं मिलता है। तो इस बात की नाराजगी लोगों में है कि सांसद भी आप ही, विधायक भी आप ही, आपका बेटा फिर विधायक बने, आप ही सब कुछ रहेंगे तो फिर कैसे चलेगा? कार्यकर्ताओं में इस बात की नाराजगी है। और जान लीजिए, कार्यकर्ता पार्टी का रीढ़ होता है। कार्यकर्ता का नाराज होना मतलब पार्टी का दिन जो है उल्टी गिनती कहते हैं ना, उल्टी गिनती शुरू हो जाना। तो उल्टी गिनती शुरू होना, 25 सामने है, 24 अभी है, 24 में ही झलक दी जाएगी। और बेलागंज में इसका बहुत असर पड़ने वाला है, क्योंकि आरजेडी ने सुरेंद्र यादव के बेटे के नाम पर मुहर लगाई, विश्वनाथ यादव को मैदान में उतारा। ये आरजेडी का हार का कारण जो है इस बार बन सकता है। और दूसरा कारण है कि कार्यकर्ताओं से सुरेंद्र यादव का बहुत अच्छा संबंध नहीं रहा है। उनका जो बोलने का तौर तरीका है, जो बॉडी लैंग्वेज है, वो कार्यकर्ताओं को, कार्यकर्ता क्या चाहता है, कार्यकर्ता अपना पेट्रोल जलाकर घूमता है, कार्यकर्ता को प्यार चाहिए, सम्मान चाहिए, वो शायद नहीं मिल पाता। कई जगह पर हम गए बेलागंज में तो वहाँ इस बात को लेकर शिकायत थी और लोग कहते कि भाई जब यादवे के नाम पर वोट देना है तो मनोरमा देवी यादव नहीं है, मनोरमा देवी तो यादवे है, इनको काहे नहीं देंगे भाई? सबक सिखाना है तो एक बार वोट देना होगा, चाहे वो एनडीए, भाजपा, जेडीयू को क्यों ना देना पड़े। और भाजपा को यादव वोट नहीं देता है, ऐसा नहीं होता है क्या? भाजपा को भी यादव वोट देता है, ठीक है, वो अलग बात है कि लालू यादव को जो परसेंटेज वोट का मिलता है वो परसेंट भाजपा और एनडीए गठबंधन को मिलता है, लेकिन मिलता है कई क्षेत्रों में जहां यादव कैंडिडेट होते हैं वहां पर एनडीए गठबंधन, जनता दल यू हो या फिर भाजपा हो, यादव जो है 10 20 25 परसेंट वोट यादवों का मिलता है।
देता है।
और बेलागंज में सोच लीजिए कि 2015 के विधानसभा चुनाव 20 के याद कीजिए, 20 में कितना वोट से आ रही थी, 20,000 वोट से 25,000 वोट से एनडीए आ रही थी। इस बार तो यादव भी है, अरे यादव कैंडिडेट तो 20-25 हजार वोट तो यादव दे देगा।
इस बार इस बार इस बार तो इस बार तो चिराग पासवान भी साथ में,
इस बार चिराग पासवान भी साथ में जो 12,000 पिछली बार वोट लाए थे।
तो दलित का भी वोट आ गया।
जाहिर सी बात दलित के साथ साथ वहां पे जो भूमिहारों में नाराजगी थी वो भी भूमिहार के कई बड़े नेता समर्थन कर रहे हैं।
अच्छा, और समीकरण भी देख लीजिए, इस बार उपेंद्र कुशवाहा भी हैं, सम्राट चौधरी भी हैं, नीतीश कुमार खुद हैं, तो कुर्मी कुशवाहा का वोट तो कहीं जाने से रहा।
कुशवाहा भी है, कहीं नहीं जाने वाला है,
दलित में जीतन राम मांझी हैं, चिराग पासवान है, तो दलित और महादलित का भी वोट कहीं जाने वाला नहीं है।
नहीं है।
और एक और बात है कि कहा जाता है कि मुसलमान अगर राजद और कांग्रेस से कटा तो वो नीतीश कुमार से सटा।
कुछ परसेंट वोट नीतीश कुमार को मुसलमानों को मिलता है हर चुनाव में मिलता है।
बिल्कुल बिल्कुल, सौ में पच्चीस प्रतिशत वोट जो है वो नीतीश कुमार को आज भी देता है।
जो एक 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 वर्ग है जो आ, इस चाहता है कि नीतीश कुमार ने मुसलमानों को लेकर काम किया है। वो अलग बात है कि भाजपा से सहमत नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी वो नीतीश कुमार के साथ चलते हैं वो।
बिल्कुल, लेकिन लेकिन आ, मुसलमानों का एक तबका जो है ये तो मानता है ना कि आ, इनके शासनकाल में हम सुरक्षित रहे, दंगा नहीं हुआ, हमें हमें फालतू में जेल में नहीं डाला गया, हमारे घर नहीं तोड़े गए।
हाँ, ये चीज़ तो है, ये ज़्यादा
भले वो वो नीतीश कुमार जो है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ रहे हो, लेकिन फिर भी वो वो बहुत दिखाते हैं कि हम मुसलमानों के साथ रहते हैं।
बहुत बैलेंस होता है, बहुत बैलेंस, बहुत बहुत बैलेंस है।
तो ये ये
दूसरी जो बड़ी बात है वहाँ पे, बेलागंज इस बार जो है वो हर मामले में इतिहास रचा है, सात बार विधायक रहे हैं, लेकिन इस बार भी उस किला को ढाने के लिए जो रणनीति बनाई गई है वो ऐसा देखा जा रहा है कि वो रणनीति इस बार काम आएगी, क्योंकि प्रशांत किशोर भी बहुत बड़ा फैक्टर है बेलागंज में। मुसलमानों के बीच उन्होंने पढ़े लिखे मुसलमान को मैदान में उतार दिया है। जो मुसलमान नाराज है कि भाई आरजेडी वोट लेती है सिर्फ, उस मुसलमान के सामने प्रशांत किशोर एक विकल्प बन गए, पढ़े लिखे बुद्धिजीवी वर्ग प्रोफेसर साहब को मैदान में उतार दिया है। तो जाहिर सी बात है कि दस बीस हजार जो भी वोट प्रोफेसर साहब काटेंगे वो किसका कटेगा?
वो राजद का कटेगा, राजद का।
आरजेडी का कटेगा। मुसलमान में एक बात की चर्चा है कि भाई चाहे प्रशांत किशोर को ही नहीं वोट क्यों नहीं देना पड़े, हम देंगे लेकिन आरजेडी को नहीं देंगे। आरजेडी क्यों देंगे? हर बार आरजेडी को देते हैं। आरजेडी मुसलमानों पर भरोसा नहीं करती है। बेलागंज में बड़ी आबादी मुसलमानों की है, मुस्लिम यादव समीकरण है, आप यादव पर भरोसा जताते हैं, मुसलमान पर नहीं जताते हैं, तो फिर आपको क्यों वोट दे? तो ये तमाम कारण है जिन कारण की वजह से कहा जा रहा है कि आरजेडी का किला इस बार ढहने वाला है बेलागंज में, और नीतीश कुमार का जो प्रयोग है, नीतीश कुमार जो समीकरण है, नीतीश कुमार की रणनीति है, वो इस बार बहुत काम आने वाली है बेलागंज में।
चलिए, तो नीतीश कुमार की रणनीति जो है वो बहुत काम आएगी बेलागंज में, और नीतीश कुमार ने बहुत सोच समझकर मनोरमा देवी को अपना उम्मीदवार बनाया, यानी यादव की लड़ाई यादव से होगी और उसके बाद मुसलमान वोट जो है वो प्रशांत किशोर काटेंगे और फिर नीतीश कुमार की जीत होने वाली है, क्योंकि सिर्फ यादव नहीं, कुर्मी, कुशवाहा, दलित, महादलित, सारा वोट जो है वो जेडीयू के उम्मीदवार को मिलने वाला है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.